जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planter में आप लोगों का स्वागत है। आज अभी गर्मियाँ जो हैं आप लोगों को पता ही है हल्की हल्की स्टार्ट हो गई हैं और वाटरिंग का जो है शेड्यूल अपने को प्लान करना पड़ेगा अपने पॉट्स में। तो एक पैटर्न होता है या एक प्रोसीजर होता है जिसको आप ध्यान में रखते हैं वाटरिंग अगर पॉट्स में करेंगे तो काफ़ी कुछ जो है आप लोगों को हेल्प मिलेगी कि आपके प्लांट हेल्दी रहें, क्योंकि कई बार पानी की कमी की वजह से भी जो है प्लांट जो है स्ट्रेस में आते हैं या उनका क्यूडेक्स श्रिंक होता है। तो कुछ पॉट्स की मदद से मैं आप लोगों को समझाना चाहूँगा या आप लोगों के साथ बताना चाहूँगा आप लोगों को कि मैं जैसे पानी देता हूँ, ऐसा नहीं कि आज मैंने पानी दिया और फिर मैं तीन दिन बाद इन सभी को पानी दूंगा एक लाइन से ही, ऐसा नहीं है। मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि कुछ पॉट्स ऐसे हैं जिनमें पानी की नीड अलग है, कुछ पॉट्स ऐसे हैं जिनमें पानी की नीड दो दिन बाद है, कुछ में अगले दिन ही है, कुछ में गर्मियों में दिन में दो बार भी हो सकती है। तो उसी बारे में जो है आज का वीडियो हमने प्लान किया है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो दोस्तों मैं यहीं से शुरू कर लेते हैं अपन लास्ट कॉर्नर से ही। तो एक एक करके अपन, तो दोस्तों पूरे गार्डन में लगभग लगभग कुछ एक मैं आपको प्लांट्स दिखा दूंगा, कुछ एक पॉट्स दिखा दूंगा और उसमें वाटरिंग का जो मैं कैसे डिसाइड करता हूँ कि नीड है कि नहीं है। सबसे पहली बात, जैसे आप ये देख रहे होंगे कुछ जो हैं प्लांट्स मैंने अभी अभी रिपोर्ट किए हैं रिसेंटली, दो चार दिन ही हुए हैं। तो इनमें पानी देते समय अपने को क्या ध्यान रखना है कि इनके अंदर पानी जो है बहुत ज़्यादा नहीं देना है अपने को, बहुत ज़्यादा, और जब तक अच्छी तरह मीडिया ड्राई नहीं हो जाए तब तक अपने को नहीं देना है, क्योंकि एक तो प्लास्टिक का पॉट है, मतलब दोस्तों कि मटेरियल भी बहुत मायने रखता है कि कौन से मटेरियल का आपका पॉट है, उसके अकॉर्डिंग भी जो है आपको वाटरिंग प्लान करनी चाहिए। सिर्फ ऐसा नहीं कि एक लाइन से अपन शुरू करें और पूरे के अंदर जो है पानी देते हुए चले गए, लास्ट कॉर्नर तक पानी दे दिया गार्डन के। हर पॉट अपने आप में अलग है, हर प्लांट अपने आप में अलग है और उसकी वाटरिंग की नीड भी अलग है और काफ़ी सारे क्राइटेरिया जो है माइंड में रखने चाहिए अपने को वाटरिंग के टाइम पे। सिर्फ सिंपली पानी पाइप लिया और एक लाइन से भर दिए सारे गमले तो ऐसे चलता नहीं है। आपके भी अगर आपके गार्डनर पानी देता है तो अपने को उसको भी ट्रेन करना चाहिए कि पानी किस तरीके से वो अपने पॉट्स में दे। सिर्फ पानी गमला भर देने से काम चलेगा नहीं, क्योंकि उससे आपके प्लांट जो है डैमेज होते हैं। जो तो अब हम पहले पहले वाले पॉट से शुरू किया था, रिसेंटली रिपोर्ट किया जैसे मैंने बताई, और बहुत ज़्यादा इसमें आप पानी भर दोगे तो इसमें रॉटिंग आ सकती है, क्योंकि रूट्स अभी इसकी सेट नहीं हुई हैं और उसके अलावा जो है ऊपर ग्रोथ नहीं है इसके अंदर। तो इसमें वाटरिंग बहुत केयरफुली अपने को करनी है, लगभग जो है अपने को इसमें गैप रखना है जब तक वेल अपना मीडिया ड्राई नहीं हो जाए। अब अगली बात आती है दोस्तों इस तरीके के बड़े मैच्योर प्लांट्स की।
और साथ में जो है ये पॉट मिट्टी के हैं। तो मिट्टी के पॉट्स में क्या होता है दोस्तों कि इनका जो मीडिया जो है वो ड्राई जल्दी होता है। और दूसरी बात, किसका ड्राई जल्दी होता है एक और, कि जो ओपन माउथ वाले जो जितने भी पॉट्स हैं, बहुत ज़्यादा जिनका माउथ ओपन है या जिनकी डेप्थ कम है, जैसे आगे रखी हुई है एक लाइन कुंडियों की आप देख रहे होंगे, तो ये वाले जो हैं जिनकी डेप्थ कम है, जैसे चार इंची है लगभग इनकी, या ये जो प्लास्टिक वाले भी आप देख रहे होंगे इनकी भी डेप्थ कम है, तो इनके अंदर जो है वाटरिंग ज़्यादा देनी पड़ती है या इनका जो मीडिया है वो जल्दी सूख जाता है। इसके अलावा मिट्टी वाले जो पॉट्स हैं उसके अंदर भी जो उनका मीडिया है जल्दी सूख जाता है। और मिट्टी वालों में हम पानी देते समय जो है बहुत ज़्यादा परेशानी कम होती है इसके अंदर। क्यों कम होती है? क्योंकि मिट्टी वालों में जो है पानी जल्दी सूख जाता है। इसके अलावा ड्रेनेज जो होता है मिट्टी में ज़्यादा होता है। आप समझ लीजिए अगर इतना ही बड़ा पॉट जो है अपना प्लास्टिक का हो तो उसके अंदर जो है अपने को बहुत केयरफुली पानी देना है। जितना इतने बड़े मिट्टी के पॉट में पानी देना है उससे कम जो है प्लास्टिक के पॉट में पानी देना है, क्योंकि प्लास्टिक के पॉट में जो है मीडिया देर से सूखता है। नीचे तक कई बार ऐसा होता है कि ऊपर सूखा सूखा दिखेगा, नीचे जो है बिल्कुल पानी भरा रहता है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और अब हम देख लेते हैं। जैसे तो दोस्तों जैसे ये छोटी छोटी जैसे ये अपन ने प्यालों में ही लगाए हुए हैं, छोटे आप देख रहे होंगे सिरेमिक के कुछ एक प्लांट्स हैं। तो इस टाइप के अगर आपके प्लांट्स आपने लगाए तो इसमें भी जो है वाटरिंग की रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है, क्योंकि पॉट की डेप्थ कम है, पॉट में मीडिया कम है और माउथ जो है ज़्यादा ओपन है और गहराई कम है, तो उसकी वजह से जो है इनमें भी वाटरिंग मैं लगभग यूँ समझ लीजिए कि इनके अंदर मैं अभी से ही जो है डेली इनमें वाटरिंग कर रहा हूँ। अगर आपने बहुत ऐसी जगह रखा है जहाँ ज़्यादा देर तक पानी आता रहता है तो भी अपने को जो है इसमें वाटरिंग उसी हिसाब से देनी है। अगला मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों कि जैसे ये है, ये वाला पॉट है, अब इसकी जो आप गहराई देखोगे दो इंची है, या ये वाला पॉट है, ये पीछे साइड वाला पॉट है, तो इन तीनों पॉट्स की जो गहराई है वो दो इंची के करीब है, माउथ ओपन है, मिट्टी का है, तो इसमें जो है वाटरिंग की फ्रिक्वेंसी ज़्यादा रहेगी as compare to plastic pots. और जो पॉट्स गहरे हैं उसके अंदर जो है वाटरिंग की फ्रिक्वेंसी आप कम भी रखेंगे तो चल जाएगा, मगर इसके अंदर समझ लीजिए गर्मियाँ तेज़ पड़ी और दो तीन दिन आपने लगातार इसमें पानी नहीं दिया तो वो जो है आपके प्लांट्स मर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है दोस्तों मैं ये आपको दिखाना चाह रहा था, इस तरीके के जो हैं ये प्लास्टिक पॉट्स हैं, इनके अंदर क्या क्या है बात। एक तो इनकी डेप्थ बहुत ज़्यादा है, लगभग आठ इंच दस इंच तक गहरे हैं पॉट। इसके अलावा प्लास्टिक के हैं, तो इस टाइप के जो पॉट्स होते हैं इनमें बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत है। मिट्टी में आप थोड़ा मतलब बहुत ज़्यादा केयरफुल नहीं रहेंगे तो चल जाता है, मगर इस टाइप के जो पॉट हों प्लास्टिक के हों, गहरे हों, और गहरे होने के अलावा जो है इसमें डेप्थ ज़्यादा है इनकी एक्चुअली, तो डेप्थ ज़्यादा होने की वजह से जो है इनके अंदर जो है रॉटिंग की सबसे मैक्सिमम पॉसिबिलिटी होती है कि आप वाटरिंग अगर प्रॉपरली इनमें नहीं करेंगे इन पॉट्स में तो ये रॉटिंग हंड्रेड परसेंट आपके प्लांट में कॉज कर देंगे। ये बहुत सेंसिटिव टाइप के आप मान लीजिए, अगर आपने अडेनियम लगाया है और गहरे पॉट में लगाया है और इस तरीके के प्लास्टिक पॉट्स में है तो आपको बहुत केयरफुली जो है उसमें पानी देने की ज़रूरत है, क्योंकि इसके अंदर जो है आप देखेंगे पानी सूखता नहीं है। दूसरा, जब गर्मियाँ पड़ती हैं तो पॉट इतना गर्म हो जाता है और अंदर जो है एक तरीके से जो है पूरा मीडिया जो है उसका टेम्परेचर बहुत हाई होता है। ऊपर से आपको सूखा सूखा लगेगा, मगर रूट लेवल पे आप जाके देखेंगे तो इतना ज़्यादा जो है पानी रहता है कई बार कि आप सोचेंगे कि ये क्या हुआ। तो इनमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि नीचे जो है ईंट के टुकड़े लगाइए, पत्थर के टुकड़े लगाइए, जो थोड़ा सा तो हीट से आपको रेजिस्टेंट करेंगे पॉट को। और दूसरा जो है ड्रेनेज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इतना बड़ा पॉट है, मीडिया बहुत ज़्यादा है, गहराई बहुत ज़्यादा है, तो मीडिया को ड्राई होने में थोड़ी सी समय लगता है इसके अंदर। और इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताऊं, जैसे इस तरीके के छोटे पॉट्स हैं तो इनमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं रहती है, और इसमें क्या है कि गहराई कम है। तो एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ दोस्तों कि प्लांट के साइज़ के हिसाब से ही जो है पॉट का सिलेक्शन अपने को करना चाहिए। छोटे प्लांट आपने बड़े-बड़े पॉट्स में लगाओगे तो वो भी जो है रॉटिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण हो जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों कुछ एक पॉट्स के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपने को समझना पड़ेगा। अब जैसे ये वाला पॉट है, इसमें वाटरिंग ज़्यादा की नीड है, और इस तरीके का पॉट है उसमें वाटरिंग की कम नीड है। तो अपने को जब भी पानी दें तो यूँ नहीं कि एक लाइन से शुरू करें और सारे प्लांट्स के अंदर जो है पानी देते हुए अपन चले जाएं। तो, तो दोस्तों सीमेंट पॉट हैं, प्लास्टिक पॉट हैं, सेरेमिक पॉट हैं, बहुत केयरफुली उसमें वाटरिंग कीजिए और मिट्टी वाले में बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी नहीं होती कि प्लांट को नुकसान पहुंचाए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। Akshar plant and planter आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।